हेलो गाईस तो स्वागते आपका टेखनीकल अंकित मैं और में नामें अंकित और आज के वीडियो वीओ वाइठाटी यूजर्स के लिए काफी जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो गाईस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ के कैसे आप अपने व वाइठाटी डेवाइज में तो गाईस वीडियो काफी जादा मेजिंग होने वाली है और गाईस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड देन चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करत हैं तो गाइज आपको करना क्या है सिंप्ली अपने क्रोम ब्राजर पे चले जाना है एंड देन क्रोम ब्राजर पे जाने के बाद आपको सिंप्ली सर्च आर पे सर्च करना है वीवो वाई 30 फिर्म वेर डाउलोड फिरी अपडेट तो एंडर 12 तो गाइज आपको सिंप्ली ये सर्च करना है तो जैसे आप ये सर्च करोंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो यहां सेकंड वेबसेट दे रखी होगी वीव वाई 30 फिर्म वेर डाउलोड फिरी अपडेट तो एंडर 13 12 11 10 तो आपको सिंप्ली इस वेबसेट पर क्लिक करना है तो जैसे आप इस वेबसेट पर क्लिक करोंगे तो आपके सामने एक पेज उपन हो जाएगा तो यहां आपको स्कॉल करना है और स्कॉल करने के बाद यहां आप देख सकते होंगे यहां काफी सारे वर्दन दे रखे हैं तो यहां आपको एंडर 12 स्लेक्ट कर लेना है तो जैसे आप यहां एंडर 12 स्लेक्ट कर लोंगे तो यहां आपको स्कॉल करना है और guys call करने के बाद यहाँ आप देख सकते होंगे यहाँ एक option दे रखा है download ender 12 तो आपको simply इस वाले option पर click करना है तो जैसे आप इस पर click करूंगे तो यहाँ आपका एक torrent डाउलोड जाएगा तो आपको simply इस torrent को open कर लेना है तो guys जैसे आप इस torrent को open करने ही कोशिस करूंगे तो यहाँ आप वीड मैट पर आ जाओंगे तो guys यहाँ आप देख सकते होंगे यहाँ ender 12 जिप लिक रखा है तो पहले तो यहाँ आपको ender 12 जिप को select कर लेना है तो guys जैसे आप इसे select कर लो तो यहाँ एक download को option दे रखा होगा तो आपको इस पर click करके इस update को download होने देना है तो guys यहाँ आप देख सकते होंगे यहाँ हमारा view वाइठ हाटी का ender 12 update डाउलड होने लगा है तो आपको simply इस update को download होने देना है बट guys मेरे को यहाँ update डाउलड नहीं करना है तो मैं simply से cancel कर दे रहा हूँ बट guys जैसे आपको इस update डाउलड हो जाए तो आपको करना क्या है आपको अपने file manager पर जाना है और file manager पर जाने के बाद जहाँ आपने इस update को download किया होगा आपको उस folder को open कर लेना है तो guys जैसे आप उस folder को open कर लोंगे तो आपको अपने update पर hold click करना है और guys hold click करने के बाद वहाँ corner में 3.com option आ जाएगा तो आपको उस पर click करके उसे extract कर लेना है तो guys उस 3.com वाले option में जैसे आप उस पर click करोंगे तो वहाँ एक extract का option होगा आपको उस पर click करके उस update को extract कर लेना है तो guys जैसे आप अपने update को extract कर लो तो आपको करना क्या है जो extract की हुई file होगी उसे move करना है अपने SD card या internal में तो guys जैसे आप ये काम कर लो तो आपको करना क्या है आपको अपने setting option में चले जाना है और setting option में जाने के बाद आपको अपने system update में जाना है और guys system update में जाने के बाद यह corner में setting option होगा आपको इस पर click करना है तो जैसे आपस पर click करोंगे तो यह local upgrade दे रखा होगा तो आपको इस पर click करना है तो guys जैसे आस पर click करूंगे और जो आपने update अपने SD card या internal में move किया होगा वो update आपका यहाँ आज आएगा तो आपको simply उस update पर click करके उसे अपने view वाइट हाटी device में install कर लेना है तो guys इस तरीके से आप अपने view वाइट हाटी device में Android 12 update डाउलोड कर सकते हो और से install कर सकते हो इस तरीके से तो guys आज की वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को like करें and then channel पे नए हो तो channel को भी subscribe करें और side में bell icon को press जरू करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की notification जल्दी मिल जाए तो मिलते हैं अगली वीडियो में thank you